नमस्कार दोस्तो एक पर फिर से सवागत है अब लोगों का रोसंसा इस टेडी पॉंट पे और आज का जो वीडियो है 11th क्लास के सभी स्ट्वेंड के लिए बहुत जादे इंपोर्टन होने वाला है क्योंकि आज किस वीडियो में हम 11th क्लास 60 का जो 7 चैप्टर है जिसका ना और इसके लाबा आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर कर लें देखिए दोस्तो आप लोगों का 11th क्लास का कम्प्लीट लेवल से रोसंसा इस टेडी पॉंट पे कर वाया जा रहे हिस्टी पोल साइंस का इसके अलाबा सभी चैप्टर की इंपोर् सब्सक्राइब कर लिए तो आप लोगों के लिए बहुत ही ज्यादा है तो चलिए दोस्तो अब हम अपने को देखना स्टार्ट करते हैं इसका इन सभी को देखने से पहले आपको क्या करना है सबसे पहले आपको वीडियो को देखना है चैप्टर की वीडियो मैंने आप ल कि नहीं को जरूर देख लेंगे जब जाकि आपको इसमें जितने भी कुश्चन आपको समझाएगा आसानी से आपको समझ में आ चायेगा और आप लोग ने अगर देख लिए वीडियो को तो बहुत ऐची बात ईसके अलाबा इस वीडियो में आपको को सम्झाने की कोश्चि तो देखे दोस्तों नीचे एंसर भी दिया हुए इरोपी तिहास के बारे में जानकारी प्राप्ट करने का मुख्य जो सुरोत है चौरुभी सथी के बारे में वह है इरोब और जो अमेरिका है ठीक है यहां कि अभिलेखा गारों में अभिलेखा गार आप समझे अभिलेखा ंटफनिलिकर सब्सक्राइब फिर new time liạn हो सकते हैं तो इससे कि पृएब पत्थर चटानों पर लिखे जाते हैं ठीक है्यास किसी पौलिस पत्थरो यादि कर दरतारों न किसरे हो सकते हैं एक पार आपके सारु है जेवारे में सभैता बारे में रहा है लाइंड इसलेकिworking फारे चांड़ी हर्फ में जानकारे प्रिदान करती है तो यह पड़ेवाइस हर् लुक्षाम के बाद हम देखते हैं question number 2 है question number जो दूसरा दिया गया है वह है पुनर जागरन से आप क्या समझते हैं इसे आधनिक यूग का आरंब क्यों समझा जाता है तो दोस्तों यह जो question है कुल मिला के मतलब इसमें दो question add किया गया सबसे पहले तो आपको इस question में आपको पुनर जागरन के बारे में बताने हैं सबसे पहले चीज़ ठीक है और दूसरा आपको पताने है कि जो पुनर जागरन है उसको ही आधनिक यूग का आरम क्यों माना जाता है तो आपको पता है पुनर जागरन का समयकाल क्या है चौद्वी सदी से पुनर जाग से नामों से हम इसको ज़नते हैं अब दिश्पों अंगरे जी मैं हम इसको क्या कहते हैं कर ऑख समझे है दूसरा पण लिखा कि है रिखा तकषित लेका सोलवी सधी का संहाकाल तक और टलवाट को की सुबार्फ है यहाँ मांत में खे और पुनर जागरन के युग में ही क्या हुआ जो मध्यकाल की रूडिवादी मानेताय थी मतलब पुरानी जो मानेताय थी चर्ज की मानेताय जो थी उसके विरूद आबाज उठाया गया वो एक तरीश समाप्त होगे पुरानी मानेताय जैसे कि आप लोगोंने चप्टर को समझाओ तो आपने आप लोगोंने देखा होगा उन्र जागरन के समयकाल में यह सभी मानेताय समाप्त हो गई ठीक है इसके अलावा इस काल में बहुत सारे नविन वैज्ञानी का भिसकार किये गए बहुत सारी खोजे हुई वोगोली खोजे हुई और कला और साहिते के छेतन में भी बहुत जादा उन्नती परगती देखने को मिलता है तो इन सभी कारणों से क्या है पुनर जागरन को आधनियों की यूग का आरंभ माना जाता है यह आपका दूसरा कोशन होगी है आप कोशन नमर तीन देख लेते हैं कोशन नमर तीन है पुनर जागरन का उदय सबसे पहले इरोप में क्यों हुआ ठीक है वैसे हाँ पीडियम मैंने यहाँ पर अटैज कर रखा है जिसमें से मैं आपको समझाओंगा तो पुनर जागरन का उदय सबसे पहले इरोप में क्यों हुआ सवाल है बहुत ही आसान कोशन है मैं समझा देता हूँ पुनर जागरन का उद्भव यानि की सबसे पहले जो नविन वैज्ञानी का विश्कार वेगारा जो होने सुरू हुए चर्च के खिलाब जो अब आज उठाये गए वो इरोप में उठाए गया थैना पुनर जागरन का युग सबसे पहले इरोप में के आने के पीछे गाज़ पहला आपका जो सबसे महत्तपून कादन था और धर्म्यूद ठीक है आपको पता है कि भाई धर्म्यूद जो हुआ था आपको पता है धर्म्यूद इसाईयों और मुसल्मानों की बीच में लड़ा गया था जेरुसलम को लेकर क्योंकि जेरुसलम मुसल्मानों के लिए भी बहुत जाना महत्पुन था क्योंकि जेरुसलम में मुसल्मानों का एक परशिद मस्जिद डॉम अफ रॉक को ही पे था और इसके अलाबा इसाईयों के लिए भी जेरुसलम का महत्विसेश था क्योंकि इसाई मतलब जो इसा मस्जी थे उनको सूली पे यही पे लटकाए गया था और तीन दिन बाद जो दुबारा जिविद भी हो गय थे जेरी सुलम को छुड़ाने के लिए युद लड़ा गया थे लेकिन तीनों धर्म्यूद तीन धर्म्यूद हो रहा था ना तो उस से में क्या हुआ इसायों को यह ऐसास हो गया था कि धर्म के नाम पे युद करने से उनको किसी परकार का कोई फैदा नहीं होने वाला है बलकि उनको अपने उन्नती परगती और मतलब उन्नती परगती पर उनको अपना ध्यान एक कत्रिद करना चाहिए ध्यान देना चाहिए तो इस कारण कह थीए से चर्च के नियमों के खिलाब था चर्च के अधिकारों को चुनोती देने के लिए धर्मसोदार आंजोलन चलाए गये थे आगे हम धर्मसोदाब आंजोलन के वारे में वैस्य कोशन में एड़ रखा है उसमें समझा दो धर्म का झावा दो लोगों के बीचारों में ज मिस समय काल में क्या हुआ बहुत सारे वग्दाने को जिए होई 사람이 कि यहाँ पर आपका मारको पॉलो का नाम लिख दिया है ivi anthropologist Nep問題 इसा सूचर की अंत्र मंद्र आ है इसकी समुदर में हमें सही जिसा का ग्यान होने लग bishop का बहुत चाला समूंदरी खोजे नंहें देशों की खोज होने लगा उने लगें से दूसरा ऐइलीए वरने ने क्या बनाया था तो इस यह न गिन हो चाहिए सहा नहीं चाहिए आप के ऐसे के खालता है के लिकाल थैसों मने hir सबसे पहले प्रिंटिंग मशीन का दिर्मान किया था लगभग 1455 या 56 के आसपास 1455 बुग में लिखा हुआ है लेकिन गूगल पे आप सर्च मारेंगे तो लोगों के बीचार में जागरी ती आई कोई भी बीचारा किया तो बहुत तेजगती से फैलाना चाता था तो बहुत तेज गती से इस printing press के माधियम से पुस्तक के चापके उनके बिचारों को आगे बढ़ाया जा सकता था उनके बिचार को फैलाया जा सकता था तो इससे भी कही न कहीं लोगों की बिचारों में जागरीती आई और पुनर जागरन का उदभव सबसे पहले कहा हुआ इरो उससे में मनुस्य में रूची लेना और उसका आदर करना ही क्या है मानपताबाद हमानपताबाद का अर्थ क्या है हम मनुस्य के समस्याओं काधियन करते हैं मनुस्य की समस्याओं क्या है मनुस्य की जीवन के महत्व को हम सिविकार करते हैं मनुस्य का जीवन कितना ज़्यादा महत्वन है लेकिन पुनर जागरन से पहले मानपताबाद को पर लोग की अपश्य में इसी लोग की बात करते हैं तो लोग की आने की आप इस जिस लोग में आप जिस दुनिया में रह रहे हो ना उसको ही हम महत्व देते हैं मानवताबाद में ठीक है क्योंकि हमारे लिए यही लोग जिसमें हम निवास कर रहे हैं वही सब कुछ है पर लोग वाइगारा कुछ नहीं होता है आसा मानवताबाद का मानना है ठीक है आगे बढ़ते हैं मानवताबा सबसे पहले क्या पताना है कि जो धर्म सुधार आंदोलन है वो क्या है ठीक है धर्म सुधार आंदोलन से आप क्या समझते हैं और यह आंदोलन चलाया जाने की पीछे के परमुक कारण क्या थे पहले तो आपको यह पताना है अब दूसरा कोशन देख लेते हैं दूसरा कोशन ने मार्टन लूथर कौन था ठीक है और इसने पोप के बिरूद विद ठीक है उसके बाद तीसरा जो कोशन आ सकते हैं आपको इसी कोशन को अलग तरीक से पूछेंगे कोशन है धर्म सुधार को ने पंदरवी पंदरवी और सोलवी सदी में रूमन कैथलिक चर्च और पादिर्यों के किन रीतियों और पर्थावों के विरुद अपत्ति की अब आज उठाना सुरू कर दिया था तो आपको एक तरीके से पाद्रियों की कमिया या चाथोलिक चर्च के अंदर जो कमिया थी वह आपको इसमें बताना है तो तीनों ही कोशन का जो आंसर होने वाला है सेम होने वाला है कुछ भी हमें इसमें अलग-अलंग आंसर नहीं पहले सबसे पहलेम समझतें धर्मसुधर आंधुलन होता क्या है देखे दोस्तों मैंने आप λέबोária को वीडियो में समझाय कि धर्म-अधर अंधर उस आनधुलन कहते हैं जब किसी धर्रम कोई कमी आ जाती है तो मैं सुधार लाने में के लिए जया और रार्म हम क्या दृख ग OtherwiseAU ह्टा आव वोलेंगे ठीक है तो इसाइट अभूर आपयारी ऍव वेशों को कंभी और मार्टिन फॉलेंगे की ज हों सबसे पहला कारण भाई भोग विलाज का जीवन जीदा देखो जो पादरी थे ना खेट लिया कि लोगों के वारे मं नहीं सोचते थी और अपना जीवन बिल्कुल भोग प्रित्रपद को बेच दिया करते थे तो इस कारण भी लोग उनके खिलाब थी लोग उनके विरोध में थी ठीक है और इस कारण यह आंधुलन चलाए गया तो उसके बादे माफी नामें बेचना अब माफी नामें कुछ ऐसा दस्तावेज होते थे दोस्तों जिसके मतलब बेचना भी लोगों को बिल्कुल पसंद नहीं था ठीक है और इस कारण लोगों ने चर्च के खिलाब आप आज उठाना शुरू कर दिया उसके बाद आप अगला पंट बताएंगे पोप द्वारा करकी वसूली जो पोप है ठीक है पोप क्या करते थे लोगों से जबरदस मार्टिनलन के दौह कि दौहर मार्टिन लुथर के दौद अग्ला कोशिन देखते हैं कोपर निकसी करांदि क्या समझते हैं तो आपको पता है कि कोपर निकसी ऐसे विधवान थे जोसिए पहले चर्च के खिलाप अबाज उठाना है वैसे इन से पहले भी बहुत सारे विद्वानों ने चर्च के बर्चस्प के खिलाफ या चर्च की जो सिधान्द थी सौर मंडल को लेकर कि भाई चर्च का मानना ये था कि प्रीथवी पे जो मनुस्य है मनुस्य क्या है पापी है अब देवब के कारन ये प्रीथवी और इसके पाप के कारण इस तिर ये प्रीथवी इसके क्या हुआ हुआ से एक चर्च के दबाब के खिला मनुस्य के पाप के दबाब के वास्वमश और गर्ला चाड है तो सु उरज है ये जो बने क Täकर का लेकर कि श्रालyer उनका क्या करते हैं सुरज के चारो तरफ तरफ लगाते हैं यह बात किस hecte आपने इक पांडु लिभी लिखी थी अपना गरंत लिखा था जिसका नाम था बिरी लोग जो पादरी लोग है उनको उनको जेल में डाल नेंगे तो जब वो अपनी मृत्तिव सेयापर परे हुए थे जब अंधिम सांसे ले रहे थे तो उन्हें क्या किया अपने इस ईपने इस घृप दिया इन आम आपको मैं पता देता हूँर जोसिम रिटिकम ऐसे इंत मुरुन मैं का सिढ़ दिया देने में इसको प gli को हम क्या कहते हैं को पर नीकर्श करांती करते है। धिका आपको यह स्क्était आज्छी चीजि दीको पर निकर्श क्रांती में लिखने हैं के दोस्तों आगे बढ़ते हैं कोशन है अगला question है पुनर्जागरन काल में महिलाओ की स्तिती का वर्दन कीजिए ठीक है या फिर इसी को अलग तरीके से question पूछा जाता है कि पंदरवी सोलवी सदी के दोरान महिलाओ की स्तिती कैसी थी ऐसे आपको पंदरवी सदी लिख दे सिर्थ या 16 भी सदी लिख दे ठीक है इस बसक्षाल है कि सुभी या संपन परिवार की भी टेलेड़ीफ टेलेग्राम को आप जरूर जरुग जरुड जरुडूर कर ले ठीक है तो हम यहां पर को शर्ट क कि बात कर रहें महिलाओ के स्चिधी पुनर चागरण काल में महिलाओ को केक्ट तरीके से क्या था कि güzel में जितनी फैसले होते थे इसमें कोई भी निन्य ל׏ने का अधिकार नहीं था निर्नाय कोन लेते थे तो निर्नाय लेते थे पूरुस के उकिस घर में दबदबा किसका होता था पूरुस का हुआ करता था इसके अलाबा महिलाओं को लड़कियों को सिक्षा भी नहीं दिया जाता था सिक्षित किसको करते थे सिर्फ लड़कों को क्या करते थे ताकि वो आगे पढ़ लेके अपनी जिम्मेदारी उठा सके ठीक है इसके अलाबा आप देखेंगे कि बिवहा के समय जो भी दहेज मिलता था उसको लोग क्या करते थे अपने पारिवारी कारेक में पूरी तरीके से लगा दिया करते थे पारिवारी कोई भी कारोबारी स्टाट करना हो तो देखेंगे रकम को पूरी तरीके से उसमें खर्च कर दिया करते थे इसके अराब मतलब लगों बिल्कुल अधिकार नहीं ठाप पती के किसी काम recuperate या पती कारोवार मेव हुआ इक तरीके से अपनी बात रहाง सके तो कई बार क्या हो था भी सब्सक्राइब तो वहां पर कोई परी वार्व करती है तो वहां पर आधा कुछ स्तिदी अलग थी अगर वैपारी घराने से उसका संब्ण है तो महिलाओं को जब उनके पती जो वैपारी आ सहू कार जो है और किसी दूसरे गाव में चले गए कारोबार के सिलशिले से तो उस समय क्या होता था कि जो होती ती ओ। पकर की थी तीछ से तmember यह आपका कि मैंने साथ most important question बता दिया है जो कि आपके फॉर्स ट्रॉम के एक्जाम में आने वाले हैं अधिकांस इनी में से आने वाले चीजे बाहर से कुछ नहीं आएगा मेरे हिसाब से तो भाई क्योंकि लगवक चार सालों से मैं बच्चों को कोचिंग क्लासिस दे रहा हो तो मेरे को पता है कि भाई कौन-कौन से कोशन आपके इंपोर्डेंट ब अगली वीडियो में तब तक के लिए जय हिंद जय भारत